आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास सेवन के साइंस का पहला चैप्टर जो कि न्यूट्रिशन इन प्लांट है। तो न्यूट्रिशन का मतलब है कि जो प्रोसेस के थ्रू या जिस प्रोसेस के थ्रू कोई भी स्पेसीज अपने फूड को लेता है, यानी भोजन को ग्रहण करने का जो प्रक्रिया है वो कहलाता है न्यूट्रिशन। तो हर एक जानवर या पौधे जो भी लिविंग स्पेसीज है वो सारे को अपने कार्य करने के लिए एनर्जी का रिक्वायरमेंट होता है और वो एनर्जी मिलता है उसे फूड से। तो हम लोग जैसे कि पिछले क्लास में पढ़े थे कि फूड के अलग अलग कंपोनेंट होते हैं, जैसे carbohydrate, fat, protein, vitamins, minerals, ये सारे कुछ होते हैं। तो जो भी कंपोनेंट होते हैं फूड के उसे हम न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। और न्यूट्रिएंट्स कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ये उसके ग्रोथ में और उसके डैमेज्ड सेल को रिपेयर करने में, उसके उसके और अदर एक्टिविटीज़ को कैरी करने के लिए, सारे काम को करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो अब हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं मेनली प्लांट के बारे में कि कैसे वो लोग न्यूट्रिशन गेन करते हैं और उसका क्या-क्या प्रोसेस है, उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, कैसे वो तैयार करते हैं, वो सारा कुछ। तो देखिए इसको हम लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करते हैं। All living organism, plant and animals required food to obtain energy for performing various life processes. कहने का मतलब ये है कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं सभी को फूड चाहिए। किस लिए? तो एनर्जी को प्राप्त करने के लिए। तो एनर्जी किस लिए चाहिए? तो अलग-अलग लाइफ प्रोसेसेस जैसे कि रनिंग, वॉकिंग, ग्रोइंग, ये सारे प्रोसेस को कैरी करने के लिए। तो we have studied about various component of food like carbohydrate, protein, fat, vitamins and minerals. तो पिछले क्लास सिक्स में हम लोग पढ़े थे कि फूड के कंपोनेंट अलग-अलग कंपोनेंट होते हैं और सबका अलग-अलग कार्य होता है। जैसे कार्बोहाइड्रेट है तो कार्बोहाइड्रेट का अलग कार्य होता है, फैट का अलग, विटामिन्स का अलग। तो ये सारा हम लोग पढ़ चुके हैं क्लास सिक्स में। तो जो भी कंपोनेंट फूड में पाए जाते हैं उसे हम लोग न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। जो भी, जैसे कि प्रोटीन एक न्यूट्रिएंट्स है, कार्बोहाइड्रेट भी एक न्यूट्रिएंट्स है। तो न्यूट्रिएंट्स किस लिए ज़रूरी होता है? तो ये शरीर के अलग-अलग एक्टिविटीज़ में हेल्पफुल होता है, मददगार होता है। जैसे कुछ ग्रो करने के लिए, कुछ रिपेयर करने के लिए, तो अलग-अलग न्यूट्रिएंट्स का अलग-अलग काम होता है। तो इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे कि कैसे ये न्यूट्रिशन को लेता है और क्या-क्या होता है, उस सबको पढ़ने वाले हैं। तो mode of taking food by organism and its utilization by the body of organism is called nutrition. यानी न्यूट्रिशन का डिफिनेशन दिया गया है, इसको नोट कर लीजिएगा। The mode of taking food by an organism, यानी जिस तरीके से कोई भी ऑर्गेनिज्म भोजन ग्रहण करता है और उसको यूटिलाइज करता है उसके शरीर के द्वारा, उसी को हम न्यूट्रिशन कहते हैं।
Plant can make their food but animal can not. तो हम लोग जैसे कि जानते हैं कि प्लांट अपना भोजन खुद ही बनाता है, जबकि एनिमल्स ऐसा नहीं कर सकता। तो animals obtain food from the plant and from those animals that eat plant. तो हम जनरली एनिमल्स के बारे में बात करते हैं कि एनिमल्स को भोजन कैसे मिलता है, अगर वो नहीं बना सकता तो कैसे मिलता है। तो कुछ लोगों के मन में ये डाउट होगा कि ह्यूमन बींग्स तो अपना खाना किचन में बना लेते हैं, लेकिन वो खाना बनाना नहीं हुआ बल्कि उसको पकाते हैं हम लोग ताकि वो टेस्टी और इजीली डाइजेस्टेबल बन सके। तो प्लांट ही बेसिकली खाना को तैयार करते हैं और एनिमल्स दूसरे प्लांट पे या फिर दूसरे जानवर पे निर्भर रहते हैं जो कि पेड़ पौधे खाते हैं। Hence animals depends on plant for their food directly और इनडायरेक्टली। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, या तो डायरेक्ट वो प्लांट पे निर्भर रहेगा या फिर इनडायरेक्टली उन जानवर पे निर्भर रहेगा जो कि प्लांट पे निर्भर होते हैं। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि प्लांट जो है प्रोड्यूसर्स है और एनिमल्स जो है कंज्यूमर्स है। अब है mode of nutrition. Mode of nutrition का मतलब होता है कि किस तरह से उसे न्यूट्रिशन प्राप्त होता है। Method of obtaining foods are called mode of nutrition, यानी जिस तरीके से उसे भोजन प्राप्त होता है वही कहलाता है मोड्स ऑफ न्यूट्रिशन। तो there are mainly two modes of nutrition. तो हम मतलब एनिमल्स को या फिर प्लांट्स को फूड गेन करने के लिए मेनली दो ही तरीका है। पहला तो हो गया या तो ऑटोट्रॉपिक है, यानी वो खुद ही बना लेता है, और दूसरा हेट्रोट्रॉपिक, यानी वो दूसरे पे निर्भर रहता है। तो ऑटोट्रॉपिक किसको बोलते हैं? तो ऑटोट्रॉपिक जो अपना खाना खुद ही बना ले, यानी वर्ड ऑटो मीन्स क्या होता है, self, and trophos means nourishment, nourishment मतलब देखभाल। तो जो अपना देखभाल खुद कर सकता है वो कहलाता है ऑटोट्रॉपिक। तो अब हम इसमें क्या बोल सकते हैं कि those mode of nutrition in which species और living beings depends on their own for their food, this mode of nutrition can be can be said या फिर can be can be termed as autotrophic mode of nutrition. Hence the word autotrophic means self nourishment. तो इसका मतलब हो गया अपनी देखभाल खुद करने वाला। The mode of nutrition in which organism make their own food from simple substances such as carbon dioxide, water and minerals present in the surrounding. तो यहाँ पे जो ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है उसमें सबसे ज़रूरी प्रोसेस होता है फोटोसिंथेसिस, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो इस प्रोसेस के थ्रू प्लांट अपना खाना तैयार करते हैं और उसी खाना का यूटिलाइजेशन करके ये खुद का डेवलपमेंट और ग्रोथ में ग्रोथ में यूज़ करते हैं। तो इसे हम ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन बोलते हैं। The organism having autotrophic mode of nutrition are called autotrophs. और जिसके पास इस तरह का न्यूट्रिशन या फिर जो इस तरह के न्यूट्रिशन पे डिपेंड रहता है उसे हम लोग ऑटोट्रॉप्स कहते हैं। तो all the green plant and some bacteria which prepare their own food are called autotrophs. तो जितने भी ग्रीन प्लांट हैं, ग्रीन प्लांट के पास क्लोरोफिल होता है और क्लोरोफिल जिसके पास होता है वही इस प्रक्रिया को कर सकता है, यानी फोटोसिंथेसिस के लिए एलिजिबल है, वो कर सकता है। तो जितने भी ग्रीन plants हैं और कुछ बैक्टीरिया जैसे कि एल्गे, वो अपना खाना खुद बना सकते हैं, इसलिए इसे ऑटोट्रॉप्स कहा जाता है। दूसरा है heterotrophs heterotrophs mode of nutrition. तो हेट्रोस का मतलब होता है अदर, हेट्रोस का मतलब होता है अदर एंड ट्रोपोस का मतलब होता है नरिशमेंट, यानी जो दूसरे के दूसरे के सहायता का सहायता से देखभाल करे, यानी दूसरे पे डिपेंड रहे, उसे हम बोलेंगे heterotrophic mode of nutrition. Hence the word heterotrophic means nourishment from other. तो इससे हम क्या बोल सकते हैं, हेट्रोट्रॉपिक, हेट्रोट्रॉपिक का मतलब हो गया कि जो दूसरे के सहायता से अपना देखभाल करे, यानी mode of nutrition in which organism can not make their own food from the simple substance by the process of photosynthesis but obtain food from the green plants directly और indirectly, it's called heterotrophic mode of nutrition. यानी जो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, जैसे कि हमने पिछले पीछे ही देखा था कि कुछ एनिमल्स जो है डायरेक्टली प्लांट को कंज्यूम करते हैं और कुछ एनिमल्स उस एनिमल्स को कंज्यूम करते हैं जो कि प्लांट को खाते हैं। तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली प्लांट पे निर्भर रहने वाले स्पेसीज को या फिर जो इस इस तरह के न्यूट्रिशन को लेते हैं वो कहलाएँगे हेट्रोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन या फिर सिंपली हेट्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। तो all non green plants are heterotrophs. और जो भी इस तरह के इस तरह के न्यूट्रिशन को न्यूट्रिशन लेते हैं उसे हम बोलते हैं हेट्रोट्रॉप्स। और जितने भी नॉन ग्रीन plants और एनिमल्स है, एनिमल्स और जनरली सारे नॉन नॉन ग्रीन plants इसमें हेट्रोट्रॉप्स कहलाएँगे। अब है फोटोसिंथेसिस क्या है। तो फोटोसिंथेसिस एक प्रोसेस है जिसके थ्रू ग्रीन प्लांट अपना खाना तैयार करते हैं। तो फोटोसिंथेसिस हम क्या बोल सकते हैं, the process of making their food in presence of carbon dioxide, water, sunlight and chlorophyll. तो ये है फोटोसिंथेसिस। तो green plant make their own food by the process of photosynthesis, यानी एक प्रोसेस है जिसके थ्रू हरे पेड़ पौधे अपना भोजन खुद ही तैयार कर लेते हैं। तो फोटो का मतलब होता है लाइट और सिंथेसिस का मतलब होता है तैयार करना, यानी जो लाइट की सहायता से अपना खाना तैयार करते हैं उसे हम फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के नाम से जानते हैं। Hence the word photosynthesis means preparing by light. Photosynthesis occur in the leaves of plant, और ये जनरली ग्रीन plants के लीव्स के द्वारा कैरी किया जाता है। तो leaves are the food factories of the plant, इसे हम किचन भी बोल सकते हैं, किचन भी बोलते हैं, किचन ऑफ द प्लांट.
Therefore all the raw materials must reach the leaf to prepare food. तो जितने भी रॉ मटेरियल है वो पत्ते तक पहुँचते हैं और पत्ते में ये प्रोसेस कैरी होता है और वहीं से खाना को अलग-अलग जगह पे डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। तो इसके लिए जाइलम और फ्लोएम ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है, जाइलम और फ्लोएम। तो जाइलम का काम होता है रूट से वाटर और मिनरल्स को कैरी करके लीव्स तक पहुंचाना, और फ्लोएम का काम होता है जो खाना वो बनाता है लीव्स उसको हर एक पार्ट तक पहुंचाना। तो ये दोनों काम होता है जाइलम और फ्लोएम का। तो जाइलम और फ्लोएम के कारण ही लीव्स के पास वो सारा रॉ मटेरियल पहुँच पाता है जिससे वो अपना खाना तैयार कर सके। The green plant, the green colour of leaves is due to the presence of green pigment called chlorophyll. तो क्लोरोफिल है क्या? तो ये एक ग्रीन कलर का पिगमेंट है, जिस जो भी ग्रीन प्लांट है उस सारे के पास क्लोरोफिल मौजूद होता है। Chlorophyll uses the energy of the sunlight to prepare food from the carbon dioxide and water. तो क्लोरोफिल के बिना ये पॉसिबल नहीं है, ये प्रोसेस को कैरी करने के लिए क्लोरोफिल का होना बहुत ज़रूरी है। तो क्लोरोफिल सनलाइट का यूज करता है और उसमें यूज करके जो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर रहता है उससे वो अपना खाना को तैयार कर लेता है। तो इस तरह से हम क्या बोल सकते हैं, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर मिल करके क्लोरोफिल के प्रेजेंस में और सनलाइट के भी प्रेजेंस में क्या बना जाता है, तो ये बना जाता है ग्लूकोज, ग्लूकोज बनाता है। और इसी प्रोसेस को हम फोटोसिंथेसिस कहते हैं। इसका डेफिनेशन यहाँ लिखा हुआ है, photosynthesis is a unique process on the earth, यानी ये जो प्रोसेस है यूनिक है और बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अगर अर्थ में लाइफ पॉसिबल है तो वो है फोटोसिंथेसिस के कारण ही। The process by which green plant make their own food from carbon dioxide and water by using energy of sunlight in the presence of chlorophyll is called photosynthesis. तो इसका डेफिनेशन दिया हुआ है जो कि हमने पहले ही डिस्कस कर रखा है।